पर WordPress बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में इंस्टॉल हो चुका है। अब यहाँ पर आपको सारे सॉफ्टवेयर्स मिल जाएंगे जिनको आप इंस्टॉल कर सकते हो, कंप्लीटली फ्री है। इस वीडियो में मैं आप सभी लोग को टॉप फाइव ऐसी वेबसाइट्स के बारे में बताऊंगा जहां पर आप सभी लोग को लाइफ टाइम free hosting मिल जाएगी, फ्री में डोमेन मिल जाएगा, फ्री में एसएसएल सर्टिफिकेट मिल जाएगा एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, सिर्फ एक क्लिक में आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में WordPress को भी इंस्टॉल कर पाओगे। वीडियो में सिर्फ आप सभी लोग को उन वेबसाइट के नाम नहीं बताऊंगा, मैं आपको लाइव WordPress की वेबसाइट फ्री में क्रिएट करके भी बताऊंगा। और आप भी बिगिनर हो, बिल्कुल फ्री में आपको होस्टिंग चाहिए, डोमेन भी चाहिए एंड WordPress को भी फ्री में सीखना चाहते हो तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। देखो, काफी ज्यादा टाइम से इस वीडियो की डिमांड थी, बहुत सारे लोग मुझे डेली कमेंट कर रहे थे कि free hosting and free domain sites के ऊपर वीडियो बनाओ। फाइनली वीडियो आ चुकी है। एंड सबसे मेन बात कि free domain and free hosting को रजिस्टर करने के लिए आपको कोई क्रेडिट कार्ड की भी नीड नहीं है। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर इस चैनल पर नए हो, पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि ऐसी वीडियोस टाइम टू टाइम इस चैनल पर मैं शेयर करता रहता हूँ। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड वीडियो को लाइक भी कर दो। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। फाइनली मैं आ चुका हूँ लैपटॉप की स्क्रीन पर। अब वीडियो में दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के आंसर छुपे हुए जो कि आपको जानना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला कि जितने भी फ्री होस्टिंग्स वाली साइट्स होती है, वेबसाइट्स होती है, जो कि लाइफ टाइम के लिए आपको फ्री में होस्टिंग देती है, फ्री में डोमेन देती है, ये क्यों देती है, कैसे देती है, इनका क्या प्रॉफिट मार्जिन रहता है। सेकंड क्वेश्चन, क्या आपको इन फ्री होस्टिंग्स को यूज करना चाहिए, क्या आपको कभी पेड लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी? तो दोनों क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो के एंड में इनके आंसर पता चलेंगे। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हो, ये वो WordPress की वेबसाइट है जो कि मैंने free domain and free hosting का यूज करके बनाई है एंड वीडियो में आगे लाइव में आप सभी लोग को क्रिएट करके भी बताऊंगा। नंबर वन पर जो वेबसाइट है वो देख सकते हो, इन्फिनिटी फ्री डॉट नेट करके वेबसाइट है। सारी वेबसाइट्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर पिन कमेंट में मिल जाएंगे, वहां से आप विजिट कर सकते हो। इस वेबसाइट पर जैसे ही स्क्रॉल डाउन करोगे, यहाँ पर आपको फ्री होस्टिंग के फीचर्स मिल जाएंगे, जैसे पाँच जी बी का डिस्क स्पेस मिलेगा, अपडेटेड पी एच पी का वर्जन मिलेगा, फ्री में सब डोमेन्स मिल जाएंगे, अलग अलग डोमेन्स आप रजिस्टर कर सकते हो, अनलिमिटेड बैंडविड्थ है, यहाँ पर माई एमसीक्यू का देख सकते हो, फ्री में एसएसएल सर्टिफिकेट मिल जाएगा एंड और भी बहुत सारी चीज़ें ये आपको फ्री में दे रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट, WordPress के साथ आप 400 प्लस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पर अगर वेबसाइट्स बनाओगे तो आपकी वेबसाइट पर कोई एड्स भी रन नहीं होंगे, मतलब कंप्लीटली फ्री है। सो इसके फीचर्स आप सभी लोग देख सकते हो। इस वेबसाइट को मैंने नंबर वन पर रखा है। दूसरे नंबर पर जो free hosting and free domain की वेबसाइट आती है वो आती है बीट डॉट होस्ट करके। इसमें जैसे ही फ्री होस्टिंग वाले सेक्शन पर जाओगे तो यहाँ पर आपको सारी ये डिटेल दे देंगे कि फ्री होस्टिंग का जो प्लान है उसकी क्या क्या डिटेल्स, मतलब क्या क्या फीचर्स है। जैसे एक जीबी का आप सभी लोग को डिस्क स्पेस ये वाली वेबसाइट दे रही है, कोई भी एड्स नहीं आएंगे। यहाँ पर देख सकते हो कि फ्री कम्युनिटी एक्सेस है, फ्री में यहाँ पर कंट्रोल पैनल वगैरह वगैरह है एंड और क्या क्या चीज़ें हैं वो आप पर्सनली यहाँ पर आकर चेकआउट कर सकते हो। अगर फ्री डोमेन्स की बात करें तो यहाँ पर ये सारे जो डोमेन्स है इन पर आप सब डोमेन, इतने सारे डोमेन पर सब डोमेन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में बना सकते हो, WordPress वगैरह इजीली इंस्टॉल कर सकते हो। सो बीट डॉट होस्ट जो वेबसाइट है इसकी भी Free Hosting को आप यूज कर सकते हो। थर्ड नंबर पर जो वेबसाइट आती है वो आती है फ्री होस्टिया डॉट कॉम करके। अब ये जो वेबसाइट है इसके होम पेज पर ही आपको फ्री होस्ट वेब होस्टिंग का सेक्शन मिल जाएगा। तो फ्री वेब होस्टिंग में आपको क्या-क्या फीचर्स मिल रहे हैं इस वेबसाइट के होम पेज पर दिख जाएंगे। जैसे पांच वेबसाइट मतलब पांच डोमेन्स को आप यहाँ पर लिस्ट कर सकते हो, तीन ईमेल अकाउंट्स भी मिलेंगे, ढाई सौ एम बी का डिस्क स्पेस है, छः जी बी मंथली ट्रैफिक ये बता रहे हैं, दस एम बी का माई एम सी क्यू स्टोरेज आपको देखने को मिलेगा। सो, इस वेबसाइट को भी आप यूज़ कर सकते हो, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में आपको होस्टिंग मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पर शायद तक आप सभी लोग को ये सब डोमेन प्रोवाइड नहीं करा रहा है। सो, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से कोई सी भी वेबसाइट सेलेक्ट कर सकते हो। फोर्थ नंबर पर जो वेबसाइट आती है वो आती है एक्यू वेब होस्टिंग डॉट कॉम करके। एंड यहाँ पर इसका यू आर एल आप सभी लोग देख लेना कि वेब होस्टिंग, उसके बाद फ्री WordPress होस्टिंग का सेक्शन है, क्योंकि यहाँ पर तो मुझे कहीं पर भी Free Hosting का कोई भी सेक्शन नहीं मिला। तो इस यू आर एल पर जैसे ही आप आओगे आपको Free Hosting का एक पेज मिल जाएगा। यहाँ से भी आप Free Hosting को रजिस्टर कर सकते हो। क्या-क्या फीचर्स मिलेंगे वो आप देख सकते हो। इस वेबसाइट पर भी आपको आपकी वेबसाइट पर कोई एड्स वगैरह नहीं चला जाएगा, कोई भी क्रेडिट कार्ड की आपको लिमिट, कोई भी क्रेडिट कार्ड की रिक्वायरमेंट नहीं है। कस्टम डोमेन नेम्स भी ऐड कर सकते हो। बाकी क्या-क्या फीचर्स है फ्री वेब होस्टिंग में आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। जैसे एक वेबसाइट, दो जी बी की स्टोरेज, तीस जी बी का बैंडविड्थ एंड रैम देख सकते हो, सात सौ अड़सठ एम बी का रैम मिल जाएगा। एंड प्लान्स के भी कुछ फीचर्स है। एंड इन्होंने एक कस्टम आइडिया भी दिया है कि पाँच हज़ार विजिटर्स अप टू आप उस होस्टिंग एंड इन्होंने एक आइडिया भी दिया है कि अप टू पाँच हज़ार विजिटर्स आपकी जो वो वेब होस्टिंग का प्लान है ये वाला झेल लेगा। एंड मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि कोई सी भी Free Hosting वाले साइट से आप कोई भी अपने प्लान को अपग्रेड करो या फिर पेड होस्टिंग सेलेक्ट करो। नीचे आओगे तो यहाँ पर ये जो वेबसाइट है इसने दूसरी जो फ्री वेबसाइट है जैसे zero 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 web host करके, क्लाउड एक्सेस है, WordPress है, Free Hosting है, इनसे कंपेरिजन किया है, अपने आप को बेस्ट बताया। तो ये भी और वेब Free Hosting वाले साइट्स है, इनको भी चेकआउट कर सकते हो। लेकिन मैंने कुछ लिमिटेड वेबसाइट को ही लिस्ट किया है जिन पर मैंने भी कभी ट्राई आउट किया हुआ है, वहीं को मैंने किया है, क्योंकि बहुत सारी Free Hosting वाली साइट्स फेक भी होती है। फिफ्थ नंबर पर जो Free Hosting वाली साइट आती है वो आती है फ्री होस्टिंग डॉट कॉम करके। अब ये जो वेबसाइट है यहाँ पर होस्ट, होस्टिंग का सेक्शन है, Free Hosting वाला सेक्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आओगे तो ये वेबसाइट भी आपको फ्री में होस्टिंग प्रोवाइड करती है। लेकिन शायद तक ये वाली जो वेबसाइट है ये आपको सब डोमेन नहीं देती है। तो नीचे आओगे तो इसके भी फीचर्स पता चल जाएंगे। जैसे फ्री पैकेज में क्या है, दस जी बी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड बैंडविड्थ है, एक वेबसाइट आप बना सकते हो, सब डोमेन ये आपको नहीं देती है, एक ईमेल अकाउंट आप बना सकते हो एंड डेटाबेस देख सकते हो, एक आप बना सकते हो। सो ये वाली भी सही एक Free Hosting की साइट है। तो ये पांच टॉप Free Hosting की वेबसाइट्स है जिनको कि आप यूज़ कर सकते हो। तो अब बात आती है कि कैसे आप इन Free Hosting वाली एंड फ्री डोमेन्स वाली वेबसाइट का यूज़ करके एक WordPress की वेबसाइट बना सकते हो। तो जैसे मैं ये जो पहले नंबर पर मैंने वेबसाइट रखी थी इसका यूज़ करके WordPress इंस्टॉल करके आप सभी लोग को एक डोमेन पर बताऊंगा। तो यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हो कि मैंने इस वेबसाइट को ओपन कर दिया है। ओपन करने के बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, साइन अप के सेक्शन पर क्लिक करेंगे, अपनी ईमेल आईडी पासवर्ड वगैरह सेलेक्ट करके हम यहाँ पर साइन अप करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने जैसे अपनी डिटेल्स डाली, एक वेरिफिकेशन लिंक आपके जो है ईमेल पर जाएगा तो वो आपको वेरीफाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देख सकते हो सक्सेसफुली हमारा साइन अप हो चुका है। अब हमें यहाँ पर क्या है कि एक अकाउंट को क्रिएट करना पड़ेगा। तो क्रिएट अकाउंट के सेक्शन पर क्लिक करना। यहाँ पर देख सकते हो अगर आप कस्टम डोमेन ऐड करना चाहते हो तो वो आप कर सकते हो, लेकिन अगर आपको फ्री सब डोमेन चाहिए तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको कुछ लिस्ट मिल जाएगी। तो ये सारे जो डोमेन्स है इन पर आप एक फ्री सब डोमेन बना सकते हो। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि जो भी डोमेन्स आपको, जिस डोमेन पर आपको वेबसाइट बनानी है उसका नाम डालना है। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर जो है अपना ही नाम डाल देता हूँ एंड आगे वन लगा देता हूँ, जैसे ट्राई करते हैं ये मिल जाए तो चेक अवेलेबिलिटी के सेक्शन पर क्लिक करते हैं तो ये पर हमारा यहाँ पर अवेलेबल है। अब यहाँ पर ये पूछ रहा है कि आप अपने अकाउंट में कुछ पासवर्ड वगैरह रखना चाहो तो रख सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा डोमेन भी यहाँ पर जो फ्री वाला था रजिस्टर हो चुका है, अकाउंट बन चुका है। ओपन कंट्रोल पैनल के सेक्शन पर क्लिक करूंगा तो इनका जो सी पैनल है वो आ जाएगा। यहाँ से मैं इसको डिसअप्रूव करता हूँ क्योंकि फालतू के मेल भेजेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो ये हमारा जो सी पैनल है ये हमें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में मिला है। एंड यहाँ पर आपको नीचे जो है सॉफ्टवेयर वाला सेक्शन मिल जाएगा जिसमें कि आपको wordpress भी मिल जाएगा, आप wordpress वगैरह भी इंस्टॉल कर सकते हो। तो अब यहाँ पर एक चीज़ हुई, वो चीज़ ये हुई कि यहाँ पर जैसे मैंने इस पर क्लिक किया ऐप इंस्टॉलर पर, तो यहाँ पर एक एरर आया कि 20 मिनट का वेट करो फिर आप इंस्टॉल कर पाओगे। तो मैंने यहाँ से दिमाग लगाया, मैंने यहाँ पर एक वीपीएन को ऐड कर दिया एंड जैसे ही मैंने वीपीएन ऑन किया यहाँ पर वो 20 मिनट का एरर हट गया। तो अगर आपको ऐसा कुछ आता है कि 20 मिनट वेट करो, अब ये चीज़ें क्यों आती है वो आपको वीडियो में एंड में पता चलेगा। तो आप वीपीएन वगैरह यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पर आपको सारे सॉफ्टवेयर्स मिल जाएंगे जिनको आप इंस्टॉल कर सकते हो। तो हमें wordpress चाहिए तो इंस्टॉल के सेक्शन पर क्लिक करेंगे wordpress पर। यहाँ से जो हमने डोमेन रजिस्टर किया था वो सेलेक्ट कर सकते हैं। एसएसएल सर्टिफिकेट भी आप अपने जो सी पैनल है उसमें जाकर इंस्टॉल कर सकते हो, तो वो चीज़ मैं अभी नहीं बता रहा हूँ। तो यहाँ से आप अपने अकाउंट का यूज़र नेम पासवर्ड सेलेक्ट कर सकते हो एंड देन जैसे इंस्टॉल करोगे तो आपका wordpress इंस्टॉल हो जाएगा। तो चलो वो चीज़ भी मैं करके बताता हूँ। डिटेल्स मैंने फिल कर दी, इंस्टॉल के सेक्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हो विद इन सेकंड्स हमारा wordpress इंस्टॉल हो जाएगा बिल्कुल फ्री में। wordpress हमारा सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। इस पर क्लिक करके मैं अपनी वेबसाइट को यहाँ पर देख सकता हूँ। जैसा कि आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हो कि हमारी जो साइट है वो लोड हो रही है एंड ये हमारी wordpress की वेबसाइट बन चुकी है। डोमेन नेम भी सेम है। यहाँ पर क्लिक करके मैं अपने wordpress के डैशबोर्ड में भी विजिट कर सकता हूँ, यानी कि लॉगिन कर सकता हूँ। एंड जो आपने पासवर्ड वगैरह सेट किए थे उन पासवर्ड से भी आप डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हो। तो ये हमारे डोमेन पर wordpress बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में इंस्टॉल हो चुका है। तो हमने फ्री में डोमेन लेकर, फ्री में होस्टिंग लेकर wordpress को तो इंस्टॉल कर दिया, लेकिन अब वीडियो का मेन पार्ट आता है कि जितनी भी मैंने आपको जो है free domains and free hosting वाली साइट्स के बारे में बताया, ये आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में क्यों सर्विसेज देती है, इनका कैसे, मतलब अगर ये फ्री में दे रही है तो ये कैसे अर्न करते हैं। तो सबसे बेसिक सी बात है कि यहाँ पर देख सकते हो जब तक हम wordpress को इंस्टॉल कर रहे थे तो पूरे सी पैनल पर एडसेंस के एड्स लगे हुए थे और इन्होंने मुझे एक एरर भी दिया था, मतलब 20 मिनट वेट करने का। इन्होंने जानबूझकर स्क्रिप्टिंग कर रखी है जिससे कि 20 मिनट का ही हमें एरर दे तो 20 मिनट तक हम इनकी साइट्स पर घूमें ज़्यादा से ज़्यादा एड्स को देखें। एंड अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा एड्स को देखेंगे तो जाहिर सी बात है एड्स पर क्लिक भी होगा एंड क्लिक होगा तो उनसे इनका रेवेन्यू बनेगा। सेम तरीके से इन्होंने अपने जो होम पेज था उन पर भी एड्स लगाए हुए थे, तो यहाँ से वो अपने अर्निंग को निकालते हैं एंड आपको फ्री सर्विसेज देते हैं जिससे कि ये अर्न कर पाते हैं। सेकंड चीज़, ये फ्री के साथ अपने पेड प्लान्स भी रखते हैं, तो जो फ्री यूज़ करते हैं अगर उनको अच्छा लगता है तो फिर वो पेड में भी अपग्रेड कर लेते हैं, तो वहाँ से भी वो अर्निंग करते हैं। लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप जो है पेड पर अपग्रेड करो, आप इनको जस्ट फ्री ही यूज़ करो एंड सीख सकते हो। WordPress को सीखने के लिए यूज़ कर सकते हो। जब आप प्रॉपर सीख जाओ तो फिर आप एक प्रॉपर एक क्वालिटी होस्टिंग को बाय कर सकते हो। सेकंड क्वेश्चन ये था कि अगर इन free hosting free domain से आप साइट्स बनाते हो तो क्या मतलब आपको फिर पेड में अपग्रेड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मतलब क्या आपको कोई प्रॉब्लम वगैरह तो नहीं होगी? तो देखो, मेरा जो रिकमेंडेशन है वो यही है कि अगर आप अभी भी ब्लॉगर यूज़ कर रहे हो, आपको WordPress का कोई आइडिया नहीं है कैसे वर्क करता है, कैसे प्लगइन्स होते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, तो फिर आप क्या करोगे, इन free hosting free domains वाली साइट्स पर जाओ, रजिस्टर करो एंड ट्रायल लेने के लिए सीख लो कि एग्जैक्टली WordPress कैसे काम करता है, WordPress और प्लगइन्स एंड एसईओ हम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं प्लगइन्स के यूज़ करके। मतलब टोटल WordPress आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में यहाँ से सीख सकते हो। जब आपको एक अच्छा नॉलेज हो जाए कि अब मुझे अपनी एक मेन साइट क्रिएट करनी चाहिए, फिर आप एक क्वालिटी होस्टिंग को परचेस करो जिसके साथ में आपको फ्री में dot com dot in domains मिल जाएगा, जैसे ब्लू होस्ट हो गया। तो मेरे कहने का मतलब यही है कि जो आपको ये फ्री में सर्विसेज दे रहे हैं इन पर सब एक ट्रायल के रूप में एक मतलब जो है डेमो की साइट बनाओ एंड वहाँ से सब सीखो, स्किल्स को लर्न करो एंड फिर एक क्वालिटी होस्टिंग लो एंड वहाँ पर सारा परफॉर्मेंस करो। तो यार यही था वीडियो, होप आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना। कोई भी कंफ्यूजन है कमेंट सेक्शन में बताओ। इसी के साथ मैं मिलता हूँ नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत एंड बाय।